सब्सक्राइब कैसे हैं आप मैं हूँ डॉक्टर परमजी तो आप देख रहे हैं डॉक्टर एजूकेशन जो लोग मुझे नहीं जानते इस चैनल के द्वारा मैं आप सबको health और healthcare के बारे में simplified medical explanations देता हूँ बहुत simple भाशा में वीडियो बनाते हैं Hindi English भाशा में वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे और बहुत सारे health और health care concerns topics के बारे में वीडियो में present है अगर आपने नहीं देखे हैं तो जाके देखिए, ब्राउस करिए, सर्च करिए, अपने concerns के बारे में सर्च करिए, blood pressure से लएके sugar तक, gallstones से, kidney stone तक, arthritis, asthma, हर चीज़ के बारे में वीडियो आपको मिल जाएगा और weight loss भी, और अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो दोस्तो जरूर इस channel को subscribe करिए, bell का icon दबाईए ताकि आपको अगले आने वाले वीडियो का notification तुरंट मिल सके, तो दोस्तो आज, आज का हमारा topic है gallstones, यानि के पित की थैली में पत्थरी, पित की थैली में पत्थरी दोस्तो कई लोगों को ultrasound में, sonography में मिल जाती हैं और फिर doctors advice करते operation की, पित की थैली निकालने की और कई लोग फिर निकल भी देते हैं, तो दोस्तो आज हम जानेगे कि पित की थैली में जो पत्थरी आ जाती है, वो क्यों आती है, किस चीज से बनती है, उससे क्या problem आती है, आपको क्या sign, symptom, क्या दिक्कते आ सकती है, operation कब करना चाहिए, क्या कर सकते हैं आप ताकि आप पित की थैली में पत्थरी ना हो, तो आएए शुरू करते हैं, अगर आप भी हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं, तो सब्सक्राइब करिए मेरा ये चैनल, डॉक्टर एजूकेशन और बेल का इकन दबाएए, ताकि आप आने वाले हर व γौल ब्लैडर जो होता है, ये आपके लिवर के नीचे एक ओर्गन है, एक गरंथी है, इस पित की थैली का काम है कि ये आपके फैट डाइजेशन, कولेस्टरॉल के डाइजेशन में को पचाने में काम करता है, और इसके अंदर से जो एक वाइल नाम का अर्क निकलता है, य अपके छोट छोटी आथ में जाके cholesterol को digest करने में मदद करता है तो ये बाइल आपकी पित की थैली से एक छोटी सी pipe से निकलता है जिसे हम बाइल डक्त कहते हैं बाइल डक्त से जाता है और ये आपकी छोटी आथ में निकलता है इसके साथ दोस्तों ये पित की थैली के साथ pancreas नाम का भी एक ओर्गन होता है इसका भी काम है आपके fats को आपकी चिकनाई को गलाने का और यह pancreas के अंधर से भी डक्ट निकलती है जो के अपकी पित की थैली वाली डक्ट के साथ आके जुढती है और यह दोनों मिलके फिर छोटी आत में अपने जो enzymes हैं वो छोडते हैं, digestion के टाम तो इन दोनों का काम है digestion का तो इस पित की थैली में पथरी अगर आ जाए तो आपको गॉल्स्टोर्न कहते है ईसे गॉल्स्टोर्न डिजीस, कोली लिथियासिस कहते है और यह पथरी दोस्तो एक छोटे से कंकर से लेके गॉल्फ बॉल जेतनी बड़ी भी हो सकती है कई लोगों को पथरी, एक अकेली पत्री होती है जो बड़ी होती है कई लोगों को बहुत सारी पत्रियों का कचरा वाले पत्री भी पड़ी होती है बहुत सारी चुटी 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 पत्रिया होती है दोस्तो सबसे बड़ी बाद आपको जो बतानी है कि पित की थैली में पत्थरी के वज़े से कोई मेजर धिक्कत नहीं होती पत्थरी के वज़े से पत्थरी महाँ पर पड़े पड़े कुछ नहीं करती जब तक ये पत्थरी पित की थैली के बाहर जाने का रास्ता ना खराब करे नास्ता ना ब्लॉक करे अगर पित की थैली से जो बाइल डक्ट है उसके अंदर पत्थरी चले जाती है उसे ब्लॉक कर देती है आगे चलके अगर जो पैंक्रियास से डक्ट आ रही है उसका जो रा पत्थरी वहीं पर infection कर दे, inflammation कर दे उससे, तो पित की थैली के वज़े से इन सब चीजों में problem, तो पित की थैली में पत्थरी के वज़े से ये problem आ सकती है, अगर मान ले ऐसे कुछ होता है, तो क्या होगा, अगर आपके पित की थैली से निकलने का रास्ता बंध हो जाए, ब् पेट के उपरी हिस्से में right side में हो सकता है, पेट के उपरी हिस्से में बीच में हो सकता है, पीठ में हो सकता है, दोनों के बीच में, बिल्कुल बीचो बीच पीठ में हो सकता है, डाहिने कंधे में हो सकता है, और कई दफा आपको इस दर्द के साथ उल्टी भी आ सकती है, नौजिया, उपकाई भी आ सकती है, तो यह सबसे बड़ा symptom है, जो दिक्कत सबसे ज़ादा होती है, पित की थेली के दर्द में, कई दफा दर्द जो है, पैंक्रियास से भी उठ सकता है, अगर पैंक्रियास के जो डक्त है, उसमें ब्लॉक के जा जाए, और उसके वज़े से पैंक्रियास टाइटेस भी हो सकता है, और वो भी दर्द प्रोड्यूस कर सकता है, दर्द उसका यहाई पर बीचो बीच होता है, और यह सीधा यहाँ से ऐसा लगता है, पीछे जा रहा है, ठपा, बिल्कुल ऐसे, तो पैंक्रियास के वज़े से भी दर्द हो सकता है, और दोस्तो जब तक ये पत्री छोटी है अराम से पित की थैली में पड़ी है ब्लॉक नहीं कर रही इंफेक्शन नहीं कर रही तो कुछ नहीं करना होता ओपरेशन भी नहीं करना होता तो आप डॉक्टर को कब दिखाएंगे जाके अगर आपको दर्द है इस किसी भी प्रकार का दर्द है इस तरीके का और बहुत तेज दर्द है तो दिखाएंगे और दूसरा कारण आप दिखा सकते हैं अगर आपकी चमडी आपकी आखें आपकी जबान पीले पड़ रहे हैं तो अगर आपको पीलिया हो रहा है तो दिखाएंगे तीसरा कारण अगर आपको बुखार आ रहा है ठंड के साथ बुखार कपकपी के साथ बुखार तो आप दिखाएंगे जाके यह तीन मेजर कारण है जो इसके साथ आप डॉक्टर को दिखाएंगे आपको उल्टि आ रहे हैं इन डाइजेशन थोड़ा बहुत हो सकता है ज्यादा हो तो वह दिखाईएं तो दोस् आपकी पित की थैली जो पित बनाती है बाइल बनाती है इसका काम है कोलेस्ट्रॉल गलाना कोलेस्ट्रॉल अगर नहीं गला पा रही है या कोलेस्ट्रॉल बहुत ही जादा है जो नहीं गल पा रहा बच जा रहा है तो वह जमा हो जाएगा पित की थैली में पत्थरी बना लेगा तो यह एक कारण है कोलेस्टरॉल की पत्थरी हो जाने का और कोलेस्टरॉल क्वाले जो स्टोन होते हैं वो पीले कलर के होते हैं दूसरे प्रकार का स्टोन जो गॉल ब्लैडर में पित की थेली में बनता है वो है बिली रूबिन स्टोन और बिली रूबिन स्टोन जो होते हैं वो ब्राउन या काले कलर के होते हैं डार्क ब्राउन कलर के और ये बनते हैं बिली रूबिन से अगर आपके पित की थेली में ब बहुत जादा कोलेस्टरॉल है यह हमने अल्रेडी देखा है कि अगर आप बहुत जादा कोलेस्टरॉल खाते हैं या बहुत ही जादा कोलेस्टरॉल आपका लिवर बना रहा है तो आपका पित जो है बाइल जो है वह उतना सारा कोलेस्टरॉल नहीं गलाब आएंगे और कोले इम्मगलोबिन लेखे जाते हैं जब तूटते हैं तो वह vivirUbine भी भी बनाते हैं Dollᵌ एक कारण हुए दूसरा जब लिवर की बिमारी होती है जैसेलिवर सिरोसिस हो गया या पिलिरियी ट्रैक पित की ठहली के जो रास्ता है उसमें infection हो जाए तो भी bilirubin बहुत बढ़ जाता है तो liver की बिमारी, खून की बिमारी जिसमें खून बहुत जादा तूट रहा है blood cells तूट रहे हैं या पित की ठैली का रास्ता उसमें infection हो जाए तो bilirubin बहुत जादा हो जाता है pigment stone, bilirubin stone उससे होते है उससे बिलिरूबिन की पत्थरी हो जाती है तीसरी चीज जिसके वज़े से पत्थरी होती है वो है कि अगर आपकी जो पित की थैली है वो पूरी तरह खाली नहीं हो रही है हर बार अगर वो पूरी तरह खाली नहीं हो रही है ब्लॉकेज के वज़े से या उसके जो उसकी जो function है जो उसका contraction वो कम हो जाए किसी कारण के वज़े से नसों में problem के वज़े से तो क्या होगा धिरी धिरे उसमें जो बचा हुआ बाइल है बचा हुआ जो पित है वो गाड़ा होता जाएगा और गाड़ा गाड़ा पत्री के ज़्यादा chances होते हैं गाड़े पित में गाड़े बाइल में तो दोस्तो ऐसे कई रिस्क फैक्टर हैं कि अगर आपको वो रिस्क फैक्टर है तो आपको पित की थैली होने की चांच से जादा है तो ऐसे क्या रिस्क फैक्टर है चल दिखते हैं पहला रिस्क फैक्टर है अगर आपकी उमर 40 है या 40 से जादा है अगर आप महिला है अगर आप मोटे हैं, ओवरवेट हैं, तो आपको रिस्क जादा है कि आपको पित की थैली में पत्री हो जाएगी. अगर आप sedentary lifestyle है, मतलब आप बहुत जादा work नहीं करते हैं, चलते फिरते नहीं हैं, बहुत जादा exercise नहीं करते हैं, बस बैठे रहते हैं, लेटे रहते हैं, कुछ नहीं, बस खाना पीना बैठा लेटना और मोटे होते जा रहें, तो आपको पित की थैली में पत्री हो है, उसको fiber absorb नहीं होने देता, इसलिए high fiber diet अच्छी होती है, diet पर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊँगा, कि पित की थैली में पत्री वाले लोगों को किस प्रकार की diet खानी चाहिए, चल्दी बनाऊँगा, कुछ दिनों में, उसके अलावा दोस्तों, अगर आपकी family में, family कई लोगों को पित की थैली में पत्री हो रखे तो आपके भी रिस्क जादा है, अगर आपको diabetes है तो आपके रिस्क जादा है, तो कि उससे नसे खराब होती है, उससे movement खराब होता है, अगर आप बहुत ही जल्दी बहुत सारा वजन lose कर दिया, बहुत जादा वजन कम कर द हैं, उनके वज़े से कैसे पित की थैली में पत्री बन रही है, तो देखते रिएगा, तो देखते रिएगा इस वीडियो के लिए हमारे चांदो को, इसके अलावा, हाँ, जैसे मैंने बताया, लिवर की बिमारी और कई दवाईयों में, ऐसी चीज़े हैं, जैसे कि इस्ट बनी है, पड़ी है, कुछ नहीं होता, लेकिन पड़ी है से कॉमपलीकेशन हो सकते हैं आगे चलके, आज नी तो कल, कल नी तो परसो, अगर जो कारण है जिसके बज़े से बनी है, वो नहीं ठीक हो रहा है, बढ़ती जा रिएए, बढ़ती जा रिएए, तो क्या होगा? जै आपको पीलिया हो जाएगा, आपको दर्द होगा बहुत साथ, और आपकी पित की थहली सूच जाएगी, दूसरी चीज, अगर यह छोटी पथ्री आगे चलके जो पैंक्रियास से एक डक्ट आरी है, जो नली आरी है, उस नली को जाके ब्लॉक करतें, तो क्या होगा, pancreas में problem हो जाएगा pancreas में susan infection हो जाएगा pancreatitis बोलते हैं inflammation हो जाएगा और pancreatitis का दर्द होगा बहुत जादा और digestion का problem तो होगा ही तीसरी चीज पित की थैली में पड़े पड़े भी इसमें ये क्या होगा हिलेगी दोलेगी तो कई दफ़ा एक खरोच-खरोच के गौपित की थैली को ही inflammation infection कर सकती है पित की थैली में inflammation होता है उसे कहतने है colesistitis और इसके वज़े से भी बहुत दर्द होता है तीनों कारूनों के वज़े से चाहे ये block हो चाहे वो block हो चाहे inflammation हो दर्द भहुत होता है पित की थैली की बिमारी में इसलिए कई लोग operation करा लेते है पर कराना तो पड़ता है आज नहीं तो कल नहीं तो परतो वरना lifestyle change करो कारण ढूंडो उसके हिसाब से चीज़ करो कुछ चीज़े हैं prevent कर सकते हैं लेकिन उससे पहले चौथा दोस्तों एक बहुत बड़ा कारण है complication का जिसे कहते हैं cancer पित की थैली में पड़े पड़े पत्री cancer भी बन सकती है पत्री तो नहीं बनती पित्री के वज़े से बार-बार रगड़न घसरन से वो जो cells होते हैं पित की थैली के बहुत कम है लेकिन रिस्क तो रहा था रिस्क है तो बताना पड़ेगा है ना तो आईए बात करते हैं कि पई चलिए किस का operation होना चीए किस का नहीं बहुत simple है अगर पत्री छोटी है पड़ी है और पित की थैली का काम सही हो रहा है कोई दर्द नहीं कोई परिशाने नहीं कोई सिम्टम नहीं तो operation नहीं जब problem आई दर्द आई परिशानी आई सिम्टम आई operation हाँ करना पड़ेगा तो इसलिए regular चेक करिए और lifestyle change करिए prevent करिए prevention के लिए क्या करेंगे सबसे पहले खाना skip मत करिए regular diet चांसे बढ़ा देते हैं क्योंकि वह regular आदत हो जाती है आदत नहीं रह जाती है उसकी कि हाँ रोज सुबह शान तिन में टीन टाइम हमें आप भार फेकना है अगर वो कुछ दिन तक नहीं फेकेगी एक दिन नहीं फेकेगी पुरा नहीं फेकेगी तो उसमें chances हो जाएंगे बढ़ जाएंगे पित की थैले में पत्थ्री बनने के फिर वजन कम करना चाहते हैं तो दीरे दीरे करिए बहुत तेजी से वजन कम करेंगे तो भी हो जाएगा जाद से जादा आजहा से एक किलो हर हफ़ते एक हफ़ते में एक किलो वजन कम करिए उससे जादा मत करिए दो किलो तीन किलो पांच एक बार वजन कम हो गया तो उसे वजन को कम मेंटेन रखिए रेगुलर एक्सराइज करते रहे हेल्दी डाइट खाते रहे तो यही सबसे बड़ा कारण है और हाई फाइबर हाई फाइबर डाइट खाये इन सब चीजों से आप पित की थैली की पत्री बनने से रोक सकते हैं तो दोस्तों अल्टिमेटली अगर पित की थैली पत्री बढ़ती गई बढ़ती गई तो अपरेशन कराना ही पड़ेगा आज नी तो कल अपरेशन बहुत आसान है ऑपरेशन आज पर आपको इन सारी जहनकारी से फाइदा मिला है और अगर मिला है तो पहला काम करिये चैनल को सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब के साथ-साथ जो साइड में बेल का घंटे का बटन है बेल का आइकन है उसे जरूर दबाईए दोस्तो कई लोग वो नहीं दबाते इस वज़े से हमारे बहुत अच्छे-च्छे वीडियो जो आगे आने वाले हैं उसका आपको नोटिफिकेशन ही नहीं मिलेगा आपको पता ही नहीं चलेगा कब आए आप सोच सकते हैं 180 वीडियो हैं मेरे चैनल में आपने तो नहीं देखा होंगे 180 इसलिए बेल का आइकन जरूर दबाईए और चैनल जाके देखिए बहुत सारे वीडियो हैं आपके पसंदीदा टॉपिक के बाहरे में जानिये अगली बार मैं डिसकस करूँगा कि बहुत जल्दी वजन कम करने से कैसे पित की थैली में पत्री हो जाती है और डाइट और नूट्रिशन क्या खाना चाहिए अगर आपको पित की थैली पत्री हो जोकी है अगली बार तक अपना ख्याल रखिए देखते लिए हमारा चैनल मैं हूँ दॉक्टर परंजीद स्टे कनेक्टेड, स्टे हेल्दी सो ये एक कारण हुआ दूसरा कारण पित की थैली में पत्री होने का है पिगमेंट स्टोन, बिली रुबिन नाम का एक पिडिन बिली रुबिन नाम का एक पिडिन और और ये जो कई रगों को गॉल ब्लेडर में स्लज होता है बहुत सारा वहाँ पे वो छोड़ तो आपका बाइल जो है बिली रुबिन है तो आपकी पित की थैली जो है जो पित की थैली चल अगर आपको कारण ये भी एक बहुत वो बढ़करी काड़ दो बहुत है